हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. तो विजय परिवार में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज मैं बात करने आया हूं पंजाब PPMET BSc nursing के बारे में। पंजाब में Baba Farid university of health science के द्वारा BSc नर्सिंग की काउंसलिंग चल रही है। BSc नर्सिंग कोर्स में एडमिशन के लिए मेरे दोस्तों बाबा फरीद यूनिवर्सिटी ने एंट्रेंस एग्जाम करवाया था और उसका रिजल्ट आने के बाद फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग करवाई गई। प्यारे बच्चों, जानकारी के लिए आपको बता दूं कि फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में रिपोर्टिंग की आज लास्ट डेट है बेटा। आज जो है फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की रिपोर्टिंग करवाने की लास्ट डेट है, क्योंकि आज क्या है बच्चों, 20 जुलाई है और 20 जुलाई 2024 फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की रिपोर्टिंग की क्या है बच्चों, लास्ट डेट है। अब बात बड़ी यह है कि फिर सेकंड राउंड कब स्टार्ट होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये जानना चाहते हैं कि सर सेकंड काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी। तो मेरे प्यारे बच्चों, सेकंड काउंसलिंग और अपग्रेडेशन की भी हम अभी बात करने वाले हैं। तो देखो, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग आज आपकी कंप्लीट हो जाएगी। जिन भी बच्चों ने अभी तक कॉलेज रिपोर्टिंग नहीं की है, जिन्होंने अभी तक कॉलेज ज्वाइन नहीं किया है, मेरा उनसे निवेदन है कि कॉलेज आप ज्वाइन जरूर कर लें, कॉलेज ज्वाइन जरूर कर लें, है ना। अगर बेटा आप कॉलेज ज्वाइन करते हैं तो इसके बहुत सारे बेनिफिट है। अगर आप कॉलेज ही ज्वाइन नहीं करेंगे तो अगले राउंड में आप चेंज भी नहीं करवा पाएंगे, अपग्रेड भी नहीं करवा पाएंगे। अब बच्चों देखो, देखें सेकेंड राउंड की अगर मैं बात करूं तो जो सेकंड काउंसलिंग है आपकी, सेकंड काउंसलिंग, मुझे ऐसा लग रहा है बेटा कि आपकी जो सेकंड काउंसलिंग है लगभग 25 जुलाई के आसपास स्टार्ट हो सकती है, है ना। लगभग ऐसा लग रहा है बच्चों कि 25 जुलाई, 25 जुलाई तक आपकी जो काउंसलिंग है वो शुरू हो जाएगी। तो बच्चों इसके लिए कौन पार्टिसिपेट कर सकता है, हम लगभग अनुमानित डेट बता रहे हैं बेटा।
हो सकता है इससे दो दिन पहले भी स्टार्ट हो सकती है और इससे दो दिन बाद में भी स्टार्ट हो सकती है, है ना? बिल्कुल जी। अब अगला पॉइंट ये है कि सर सेकंड राउंड में कौन पार्टिसिपेट कर पाएगा? तो देखो बेटा, सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए आप क्वालिफाई होने चाहिए। सबसे पहली बात तो यह है कि जो क्वालिफाई कैंडिडेट है, है ना, जो क्वालिफाई कैंडिडेट है, जिन्होंने इस एग्जाम को क्वालिफाई कर रखा है, वो बच्चे पार्टिसिपेट कर पाएंगे, ठीक है कि नहीं? दूसरी बात यह है कि अगर किसी बच्चे ने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया है, फर्स्ट काउंसलिंग में जिन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया है, वो बच्चा भी सेकेंड राउंड में भाग ले सकता है। अगर किसी ने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया है ना, वो भी इस काउंसलिंग के लिए क्या है जी, क्वालिफाई है, ठीक है कि नहीं? हाँ। और जो क्वालिफाई कैंडिडेट है, ठीक है ना, और अगर कोई बच्चा है मान लो कि भाई उसने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट तो किया बट जिसको कॉलेज ही अलॉट नहीं हुआ, first round not allot college, जिनको पहले राउंड में कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था वो भी सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और ऐसे बच्चों को शायद चॉइस को एडिट करने का ऑप्शन भी मिल सकता है। जो पहले ऑलरेडी चॉइस फिल की हुई है उनको एडिट करने का चांस भी मिल सकता है। ओके, बिल्कुल जी। अगला जो पॉइंट है बच्चों वो ये है कि जिन बच्चों को फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला, जिनको फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला था, है ना, जिनको फर्स्ट राउंड में कॉलेज क्या हो गया, अलॉट हो गया, लेकिन जिन्होंने ज्वाइन ही नहीं किया, नॉट ज्वाइन, जिन बच्चों ने कॉलेज ज्वाइन नहीं किया वो बच्चे भी क्वालिफाई हैं, वो बच्चे भी सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देखो, जिनको फर्स्ट राउंड के अंदर कॉलेज अलॉट नहीं हुआ वो भी सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जिनको फर्स्ट राउंड में कॉलेज तो अलॉट हुआ बट जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया, कॉलेज बहुत दूर मिला, ऐसे बच्चे भी सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट जो क्वालिफाई है बट जिन्होंने फर्स्ट राउंड में भाग नहीं लिया वो बच्चे भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब बड़ी बात यह है कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉलेज को चेंज कराना चाहते हैं। कॉलेज चेंज का मतलब है बहुत से बच्चे हैं जो अपग्रेड कराना चाहते हैं, अपग्रेडेशन।
या जिसको हम बोलते हैं बच्चों अपवर्ड अपवर्ड मूवमेंट, है ना। काफी ऐसे बच्चे हैं जो कॉलेज चेंज कराना चाहते हैं, है ना। तो अब देखो जनरली बच्चों नियम यह होता है कि कॉलेज कौन चेंज करा सकता है। कॉलेज वही बच्चा चेंज करा सकता है जिसको कॉलेज अलॉट हुआ और बच्चे ने ज्वाइन कर लिया। अगर मान लो कोई एक बच्चा है और उसको कॉलेज क्या हुआ बेटा, अलॉट हुआ, है ना। अब कॉलेज फर्स्ट राउंड में किसी को अलॉट हुआ, फर्स्ट काउंसलिंग में एक बच्चे को कॉलेज क्या हुआ, अलॉट हुआ, और बच्चे ने कॉलेज क्या कर लिया, ज्वाइन कर लिया। जो बच्चा कॉलेज ज्वाइन करता है वो बच्चा सेकंड राउंड के अंदर, सेकंड राउंड में चेंज के लिए अप्लाई कर सकता है। नॉर्मली रूल यही होता है। अब बेटा इस बार PPMET नए क्या संशोधन और बदलाव करती है, क्या न्यू पॉलिसी ऐड करेगी कि अपनी ओल्ड पॉलिसी में कुछ बदलाव करेगी, वो तो अगले दो से तीन दिनों में पता चल ही जाएगा। लेकिन बच्चों हम सब यही डिमांड रख रहे हैं बाबा फरीद यूनिवर्सिटी के सामने कि अपग्रेडेशन का ऑप्शन दिया जाए। सभी स्टेट में ये ऑप्शन मिलता है। कॉलेज चेंज का बच्चों को मौका बिल्कुल मिलना चाहिए। जिन भी बच्चों को कॉलेज अलॉट हुआ है और जिन्होंने कॉलेज ज्वाइन कर लिया है उनको चांस मिलना चाहिए कॉलेज ज्वाइन का सेकंड राउंड के अंदर, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा निवेदन भी है और आप लोग भी बेटा ईमेल जरूर करना PPMET की इस बाबा फरीद यूनिवर्सिटी की टीम को, है ना। इनकी वेबसाइट पर बच्चों एक मेल आईडी दी हुई है, इनके प्रोस्पेक्टस में भी मेल आईडी दी हुई है, उस पर आप रिक्वेस्ट के लिए मेल आईडी पे मेल करना कि please allow in second round for upgradation, ठीक है ना। ये बात आप जरूर इनके सामने रखना। अब बात है बेटा कि भाई सेकंड राउंड में कितनी सीटें खाली है। तो देखो बेटा सेकंड राउंड काउंसलिंग की बात करें तो बच्चों आप मान के चले कि भाई three days, five days, six days में स्टार्ट हो जाएगी काउंसलिंग, है ना। अगर मैं वैकेंट सीट की बात करूं बेटा, वैकेंट सीट तो गवर्नमेंट में और प्राइवेट में बेटा दोनों में ही सीट तो खाली है, गवर्नमेंट में भी खाली है और प्राइवेट में भी सीट खाली है, ठीक है ना। सीटें तो दोनों में ही खाली है।
गवर्नमेंट में अप्रोक्स कितनी सीट खाली है? मुझे लगता है each and every college have ten vacant seat. जहाँ तक मुझे लगता है यहाँ पे जो वैकेंट सीट होगी वो approx ten seat in every college. यानी आप मान के चलें बच्चों, इन सभी कॉलेजों में मिला करके 50 से 70 या 80 तक जो है वैकेंट सीट हो सकती है गवर्नमेंट की, और इससे ज्यादा भी हो सकती है, इससे ज्यादा भी हो सकती है। कई बार 20 सीट पर कॉलेज भी वैकेंट रह जाती है, है ना? हाँ जी। लेकिन पटियाला के कॉलेज में, फरीदकोट में, अमृतसर में नंबर ऑफ वैकेंट सीट थोड़ी कम रहती है बेटा, लेकिन जो फजिल्का है, बादल है, मुक्तसर का कॉलेज जो है, वहाँ पे नंबर ऑफ सीट वैकेंट ज्यादा देखने को मिलेगी। ओके बच्चों, बिल्कुल। लेकिन लगभग 50 से 80 तक या 100 तक सीट भी आपको वैकेंट मिल सकती है, खाली मिल सकती है सेकेंड राउंड के लिए। जानते हो कैसे खाली रह गई होगी? तो बेटा बहुत से बच्चों को सेकेंड राउंड में सीट अलॉट हुई है, लेकिन काफी ऐसे बच्चे अपने Vijay Education के हैं, काफी ऐसी बच्चियाँ हैं Vijay Education से ऑनलाइन प्रिपरेशन करती थी और उनका भटिंडा एम्स में भी हो गया है, उनको भटिंडा एम्स भटिंडा भी मिल गया है ना, उनको एम्स भटिंडा भी मिला है और उनको जो है पटियाला, अमृतसर, फरीदकोट और अदर कॉलेजेस भी मिले। काफी ऐसे कैंडिडेट है, काफी ऐसे गर्ल्स कैंडिडेट है बेटा जिनको पंजाब के PPMET के कॉलेज भी अलॉट हो गए और एम्स भी अलॉट हुआ, क्योंकि अभी पैरेलल एम्स की काउंसलिंग चल रही है। उन बच्चों ने फिर ये PPMET के कॉलेज नहीं लिए हैं। तो लगभग मुझे लगता है कि 40 के अराउंड तो पंजाब की गर्ल्स हैं, 30 से 40, जिनका एम्स में भी सिलेक्शन हो रखा है और इस PPMET में भी हो रखा है, है ना। अब देखते हैं उन्होंने कितनी गर्ल्स ने ज्वाइन किया है, कितनी ने नहीं किया है। वो तो वैकेंट सीट का मैट्रिक्स आएगा तो ही पता चलेगा। सीट मैट्रिक्स आ भी सकता है, नहीं भी आए, ठीक है ना, बिल्कुल जी। तो ये सारी चीजें हैं बेटा जो मैं आपको बता रहा हूं। रही बात प्राइवेट कॉलेज की, प्राइवेट कॉलेज में बेटा लगभग 50% सीट जो है वो अभी भी वैकेंट है, खाली है, ठीक है ना, बिल्कुल। टॉप कॉलेजेस में भी सीट ओपन है बच्चों अभी तक, ठीक है ना, बिल्कुल जी। अब देखो बच्चों, अगर मैं बात करूं डॉक्यूमेंटेशन की, काफी बच्चे पूछते हैं।
ठीक है ना। और सीट रिजाइन के बारे में भी काफी बच्चे पूछते हैं। देखो बेटा, सीट रिजाइन का अगर किसी बच्चे ने ज्वाइन कर लिया और अब सीट छोड़ना चाहता है तो बच्चों रिजाइन का तो सिस्टम टेन डेज या फिफ्टीन डेज का कई बार मौका जरूर मिलता है। ये आप कॉलेज लेवल पे या यूनिवर्सिटी लेवल पे ईमेल या कॉल करके पता करें कि आप रिजाइन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, है ना। बिल्कुल, क्योंकि काफी ऐसे बच्चे होते हैं ना जिनको एम्स अलॉट हो गया पैरामेडिकल का या नर्सिंग का, तो अब वो बच्चे छोड़ना चाहते हैं कॉलेज। जैसे किसी ने ज्वाइन किया अमृतसर का कॉलेज, है ना, अब मान लो किसी को अभी जस्ट कोई अदर कॉलेज अलॉट हो गया, किसी अदर कोर्सेज में उसका सिलेक्शन हुआ, तो ऐसे बच्चे ड्रॉप कर रहे हैं इसको, तो अब इसको ड्रॉप कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं फिर उसे इसके लिए कॉलेज रिजाइन कराना पड़ेगा। रिजाइन के लिए आप कॉलेज, पहले एक सिस्टम हुआ करता था बेटा रिजाइन का, है ना, तो एक बार आप कॉलेज प्रिंसिपल जो होते हैं नर्सिंग के, उनसे भी एक बार जरूर पूछें। अब बच्चों ये डॉक्यूमेंट है जिनके बने हुए, अच्छी बात है, नहीं तो सेकंड राउंड स्टार्ट होने से पहले ये डॉक्यूमेंट आप रेडी करवा दें। टेंथ की ओरिजिनल मार्कशीट, ट्वेल्थ की ओरिजिनल मार्कशीट, इसके अलावा बच्चों आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट, डोमिसिल, जो दिव्यांग बच्चे हैं फिजिकली हैंडीकैप्ड उनके पास ये सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा बच्चों आपके फोटो की जरूरत होने वाली है, लगभग सिक्स फोटोग्राफ, है ना। और इसके अलावा आपने आपने जो फॉर्म फिल किया था बच्चों, उस फॉर्म का प्रिंट आपके पास होना चाहिए। आपने जो एग्जाम दिया था उस एग्जाम के एडमिट कार्ड का प्रिंट आपके पास होना चाहिए, ठीक है ना। तो आपके खुद के जो डॉक्यूमेंटेशन है वो आपके पास बिल्कुल होने चाहिए, ठीक है ना बच्चों। अगर कोई ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का है तो उसके पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है ना। अगर किसी की स्पेशल कैटेगरी है, मान लो डिफेंस से रिलेटेड है, है ना, सर्विसमैन फैमिली से है कोई बच्चा, है ना, एनआरआई है, या कोई किसी ने स्पेशल कोटे से अप्लाई किया है, तो वो स्पेशल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए आपके पास, है ना, बिल्कुल। बाकी ये फीस तो बेटा कॉलेज अलॉटमेंट के बाद ही जमा होती है, अलॉटमेंट लेटर तो कॉलेज अलॉटमेंट के बाद ही आएगा, है ना। ओरिजिनल आईडी के तौर पर आपको आधार, ये तो अब सभी के पास अवेलेबल है ही। अगर किसी के ट्वेल्थ के बाद गैप है तो बच्चों आपको गैप का एफिडेविट जो है वो बना के देना पड़ेगा, इसका परफॉर्मा मैं बता दूंगा। और जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है बेटा, तो एक पेरेंट की तरफ से और एक स्टूडेंट की तरफ से अंडरटेकिंग का एक एफिडेविट आपको सेल्फ डिक्लेयर करके देना पड़ता है, ठीक है ना। हाँ, तो ये सारी चीजें हैं बच्चों। तो अभी।
आप सब बच्चों को कहना चाहता हूं बस थोड़ा सा इंतजार करिए, अब काउंसलिंग आपकी स्टार्ट होने वाली है। गवर्नमेंट कॉलेज में बच्चों फीस कितनी लगती है जी? गवर्नमेंट कॉलेज में फीस बेटा लगभग आपकी 46 यहाँ पे लिखी हुई है, लेकिन 48 के अराउंड लगती है बच्चों, 48,000 के अराउंड लगती है। हॉस्टल की जो चार्जेज है बच्चों, किसी में जो हॉस्टल के रूम का चार्ज है वो पंद्रह हजार रुपये है पूरा ईयर का, किसी में थोड़ा ज़्यादा है, है ना, बिल्कुल जी। अब इसके बाद में और अगर हम बात करें, ये क्वालिफिकेशन स्कोर होता है बेटा, जनरल वाले बच्चे 50 परसेंटाइल तक क्वालिफाई होते हैं, एससी और ओबीसी वाले 40, जनरल और पीडब्ल्यूडी वाले बेटा 45, एससी एसटी ओबीसी पीडब्ल्यूडी के 40 परसेंटाइल। बच्चों एक आप सारे रिक्वेस्ट मेल करें, एक मेरा सभी बच्चों से निवेदन है, आप बच्चों ये जो स्कोर है ना क्वालिफाइंग स्कोर, इसको हम चाहते हैं कि वो 40 परसेंटाइल या 30 परसेंटाइल करें। इसके लिए बच्चों आप सारे लोग अगर मिल करके रिक्वेस्ट मेल करते हो तो ये जो क्वालिफाइंग स्कोर है ये कम हो सकता है, बहुत सारे राज्यों में कम होता है। आप PPMET बाबा फरीद यूनिवर्सिटी से रिक्वेस्ट कीजिएगा कि हमें भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन के लिए आप अलाउ कीजिए, है ना, क्वालिफाइंग स्कोर को थोड़ा कम कीजिए, तो वो 30 या 40 परसेंट परसेंटाइल तक इसे घटा भी सकते हैं बच्चों, क्योंकि इसके लिए कोई रूल बना हुआ नहीं है, ये यूनिवर्सिटी पे ही डिपेंड करता है, है ना। जो नॉट क्वालिफाई बच्चे हैं उनको भी, सभी को तो देखो नहीं शामिल किया जा सकता, लेकिन कम से कम जनरल वालों को 40 परसेंटाइल तक, S C S T O B C को 30 परसेंटाइल तक भी अगर शामिल कर ले तो अच्छी बात है, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ये सारी चीजें बेटा, बाकी नया अपडेट आते ही मैं बताऊंगा। ये अपने गवर्नमेंट कॉलेज है अमृतसर, पटियाला, गोइंदवाल साहिब, बादल, है ना, फरीदकोट और फैजिलका। इनमें जो टॉप का कॉलेज है बेटा, है ना, वो आपका पटियाला है और अमृतसर है, है ना, पटियाला, अमृतसर और इसके बाद में आपका फरीदकोट। ये जो तीन कॉलेज है ये टॉप के कॉलेज है बच्चों, है ना। अब इसके बाद में अगर हम बात करें फजिलका की, बादल की या गोइंदवाल साहिब की, तो ये लगभग एक ही लेवल के बराबर ही हैं, ठीक है ना बच्चों, बिल्कुल। और बच्चों मैं आपको बता दूं कि आ, जो है अपने Vijay Education से पढ़ने वाले एक बंधु है बेटा, उनकी सेकंड रैंक आई है, है ना, इसी पंजाब PPMET में, पंजाब PPMET को टॉप किया है अपने विजियंस ने बेटा। इसी तरह से पैरामेडिकल के अभी एम्स के रिजल्ट आए हैं, इसमें फर्स्ट रैंक और सेकंड रैंक अपने विजियंस की है बेटा, ठीक है ना। और मुझे बड़ी खुशी होती है ये बताते हुए कि अपने जो विद्यार्थी हैं, अपने विजय परिवार के जो विद्यार्थी हैं वो टॉप कर रहे हैं, ठीक है ना। तो मैं आप सबको भी कहना चाहता हूँ बेटा, अच्छी तैयारी करो आप भी, है ना, और बढ़िया मेहनत करो, सब कुछ अच्छा होगा। ये बच्चों वो सेल्फ डिक्लेरेशन का जो है ना, ये सभी को बना के देना है, इसकी आपको दो फोटोकॉपी लेनी है।
एक पे पेरेंट के साइन होते हैं और एक पे स्टूडेंट के साइन होते हैं। ये सभी को देना कंपलसरी होता है एडमिशन के समय। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये गैप का एफिडेविट है बेटा, जिनके भी ट्वेल्थ के बाद गैप है, जिन्होंने ट्वेल्थ 2024 से पहले किया है, है ना। मान लो किसी ने 2023 में किया है, किसी ने 2022 में किया है, तो 22 वाले के दो वर्ष का गैप है, 23 वाले के एक वर्ष का गैप है, जिसने 2021 में ट्वेल्थ किया उसके थ्री ईयर का गैप है। तो इसमें कुछ भी नहीं करना, आपको अपने साइन करने हैं और यहाँ आपकी डिटेल भरनी है, है ना। बिल्कुल जी। ये भी बच्चों यहाँ पे भी आपको अपनी डिटेल भरनी है बेटा, अपना एड्रेस भरना है और यहाँ पे पेरेंट के साइन कराने हैं, ठीक है ना। बिल्कुल जी। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है बच्चों, बिल्कुल। अब आप में से कोई भी कैंडिडेट अगर प्रिपरेशन करना चाहता है BSC नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम की 2025 के लिए, 2025 के लिए, तो हमने पंजाब के लिए एक बहुत ही स्पेशल बैच स्टार्ट किया है मेरे दोस्तों, nine six seven two seven two one two two nine, ठीक है ना। बिल्कुल जी। तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या nine six four nine seven two one two two nine, ठीक है ना। तो आप इन नंबरों पे कॉल करके भी बेटा Vijay Education app के अंदर जो PUNJAB BSC NURSING entrance exam PPMET के लिए 2025 के लिए ऑनलाइन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर फिर देखिए nine six seven two seven two one two two nine, इसी तरह से nine six four nine seven two one two two nine. बच्चों इस बार PPMET में Vijay Education से बहुत बड़ी संख्या में बच्चों के सिलेक्शन हुए हैं। मैं ये चाहता हूं बेटा अगले साल 2024 के अंदर हम चाहते हैं, 2025 के अंदर हम चाहते हैं कि इस बार जितने सिलेक्शन हुए हैं उससे डबल सिलेक्शन हम विजय परिवार से देना चाहते हैं। अगले साल हम पंजाब के लिए स्पेसिफिक प्रिपरेशन करवाने वाले हैं, इसलिए बेटा हमने अभी एक ब्रह्मास्त्र बैच लॉन्च कर रखा है। साथ ही साथ हम पंजाब के लिए एक स्पेशल PPMET का बैच भी लेके आने वाले हैं अगले दो से तीन दिन के अंदर। जैसे ही सेकंड काउंसलिंग एंड हो जाएगी, इसके बाद PPMET 2025 के लिए एक बहुत ही स्पेशल बैच हम लेके आने वाले हैं, ठीक है ना। बिल्कुल जी। तो मेरे प्यारे बच्चों आज के लिए इतना ही। काउंसलिंग में कभी भी कोई दिक्कत हो आप जरूर कॉल कर दीजिएगा, ठीक है। Vijay Education आपका अपना परिवार है बच्चों, आपको हमेशा हम गाइड करते हैं और आगे भी गाइड करते रहेंगे, ठीक है ना बेटा। किस कॉलेज में कितनी सीट खाली है इसकी इंफॉर्मेशन भी मैं अगले दो दिन में आपको दे दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम। Thank you so much बेटा।